तो आज इस special class में हम antilopes के बारे बात करेंगे antilopes क्या है कैसे होते हैं कहां कहां पाए जाते हैं और उनके good afternoon all सबको good afternoon और antilopes के बारे हम discuss करेंगे आपने अगर पिछला session एक और मैंने session लिया था antilopes पे तो वो अगर नहीं आपने अटेंट किया हो तो यहाँ पर आप इसके बारे में antilopes के बारे में जान सकते हैं इस special class में ऐसी कई सारी special classes और कई सारे plus courses जो है वो unacademy की website पर और unacademy के learning app पर plus tab में available होते हैं ठीक है न तो आपको अगर किसी भी topic पर special class चाहिए या plus course ढूंड़ना है तो आप plus tab में जाके search कर सकते हैं आपको मिल जाएगा तो special class और plus courses ऐसे बहुत सारे educators जो unacademy के हैं वो इस तरहे की special classes लेते हैं बहुत अच्छी classes और courses होते हैं तो आप ज़रूर उसमें जाएं और registration करवाएं अपना उनको follow करें असल में ये special classes क्यों होती हैं ये special classes इसलिए होती हैं ताकि आप में से जो serious learners जो वाखी में exam के लिए preparation कर रहे हैं बिल्कुल seriously जो exam के लिए preparation कर रहे हैं उनको दिक्कत नहों उनकी सहूलियत के लिए उनको exam preparation में फायदा हो मदद मिलें इसलिए ये plus courses होते हैं special classes होती हैं क्यो तो एक्जामBon Valentinal के लिए जो चारे हैं मतलों 상भ ही लिए उनको बहुत model प्रबशन करने वाले हैं उन koral को बहुत मिलती है और इसको बहुत अफोरड़ प्राइसिस पर रहा हुय जैसे एक रुपए, बीस रुपए, पच्चेस रुप, पचास रुपए, ऐसे बहुत ही affordable prices पे इनको रखा हुआ है, ताकि spamming नहों, spamming को avoid करने के लिए, ये इसमें pricing रखी हुई है, हाला कि बहुत minimum price है, आप special classes, इस तरह की कई सारी special classes जो है, कोई भी आप join कर सकते हैं, plus step में जाक ठीक है न, अच्छा, इनका registration दोपर को 12 से डेड़ की बीच में open रहता है, तो जैसे आज हमारी ये special class है, तो इसका registration आपने आज दोपर को 12 से डेड़ की बीच में करवाए होगा, तो कोई भी special class अगर आपको join करनी हो, तो जिस दिन वो special class होती है, उस दिन दोपर को 12 से डे लेबल होती है, ठीक है, तो शुरू करते हैं, पहले तो मुझे ये बताइए कि भारत में कितनी species के antilopes हैं, अगर आप कोई सुन पा रहे हो, आवाजारी में very clearly, हलो, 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 आवाजारी है, हाँ, तो बताइए भाई, फिर कितने types के antilopes होते हैं भारत में, कितने types के antilopes ह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौदर, कितने तरहे हैं, अभी ये सिर्फ गैस मारी है, मैं आपको इसलिए ये exercise करवा रहा हो, ताकि आपको visualize करने में समझने में आसानी होगी, क्योंकि मैं आपको जब slide shows करूँगा, slide show करूँगा, तो आपको और आसानी ह होगी, हाँ, चार और पांच पे आपका जवाब बटक रहा है, तो देखते हैं, देखते हैं, इसको थोड़ा hold पे रखिए, थोड़ा suspense बनाया रखते हैं, ठीके न, आपको दो पिक्चर्स में बता रहा हूँ, सामने आपको दो पिक्चर्स दिख रहे हैं, दो फोटोग्र है, सेकिंड वाला, राइट साइड वाला एंटी लोप है, राइट साइड वाला एंटी लोप है, लेफ्ट साइड वाला है, स्पाइडल वाला एंटी लोप, ओके, क्यों एंटी लोप है, अभी सिर्फ गेस मालिए, ताकि आपका थोड़ा, इसमें माइंड चलना चालू हो के हौंड और हूवड हैं और और दो बाते तो सही है इसमें इसके हॉंस हैं और इसके हूव्स हैं हूव्स मतलब क्या होता है हिंदी में हूव हूफ को हिंदी में हम क्या कहते हैं खुर ठीक है ना आपने गाए के पैर में खुर देखा होगा गाए भैस भेड बखरी इन सब के पैरों में खुर होते हैं तो ये हुफड एनिमल्स हो गए ठीक है ना करेक्ट तो एंटी लोप हूवड है पहली बात दूसरी बात इसके हौन से सींग है वो भी करेक्ट है अपका दो बाते सही है इसके बॉड़ी पर स्ट्राइप्स होना न होना इर्रिलेवेंट है और इंमाटीरियल है ठीक है हाँ आगे दिखेंगे लेकिन आपको इतना समझ में आ रहा हूगा इसको देखके अंदासर तो लगी रहा हूग कि हूप है हूप है ठीक है तो सही जवाब यही है कि यह डियर है लेफ्ट में और राइट में एंटी लोप है क्यूं है हम देखते हैं अच्छा आप में से किसी अगर नहीं कियो तो मुझे भी पूछने में मजा आएगा क्यूंकि पहले से सस्पेंस थोड़ा बना रहा है तो अच्छा है पहले से अगर क्लास जोइंद कर ली हो पहले क्लास कर ली हो आपने तो तो फिर वो मजा नहीं आता है है ना अच्छा इन में similarities क्या-क्या होंगी हिरन में और एंटिलो में similarities के difference क्या हो तो आपने बता दिया हुझे similarities क्या-क्या होंगी दोनों में यह मैंने हाल लिख रहा है हाँ size में लगबग एक जैसे हाँ बिल्कुल है weight weight size बिल्कुल सही appearance में एक जैसा आप देखिए संस्कृत में हिरन और म्रग इसमें हमें भारी confusion होता है होता है कि नहीं मैंवल से correct, who do मैंवल से हैं और सबसे पहली चीज तो हमें देखने में ही confusion होता है कि यह deer है कि antilope है ठीक है ना face similarities आप कह सकते हैं वैसे हम कहेंगे इसको appearance में similarities आप देख के सिर्फ सींगों से आदाज अला सकते हैं क्लिनिकल observation केवल सींग है वैसे आप देख के एकदम से पता नहीं लगा सकते ठीक है दूसरी बात यह सबके सब ruminants है ruminant क्या होता है को बताएगा आप मैंसे ruminant क्या होता है कि ruminant क्या होता है कि दूसरी नहीं चलिए हम discuss करेंगे तो उसके अंदर पता चली जाएगा आपको डिफरेंस क्या है दोनों की बीच में मैंने similarities तो आपको बता दी डिफरेंस क्या क्या है deer और antelope में डिफरेंस क्या है horn तो देखते ही समाझ में आता है horn और antlers जो है हिरन के सींगों को antlers कहते है antlers कहते है antler कहते है antler antler हिरन के सींगों को antler कहते है हमेशा antler कहते है हिरन के सींगों को horn नहीं कहते है ौं किसके सींगों को कहते हैं, एंटी लोग के सींगों को कहते हैं, ठीक है, तो तूसरा एक और डिफ्रेंस है, जो देखने पर आपको समझ बे नहीं आएगा, इन दोनों की फैमिली आलग अलग है, फैमिली क्या या होती है, टेक्सोनोमिक फैमिली, बायोजिकल फैमिली क्या होती है कोई बताएगा जैसे हिरन जो होते है वो सरविडे फैमिली के होते हैं और एंटिलोब होते बोविडे फैमिली के तो यह फैमिली कौन सी फैमिली है, क्या फैमिली है, क्या होती है फैमिली यह फैमिली क्या है न इसमें कोई बताएगा कुछ explanation अच्छा आपने एक टर्म तो नशीचित सुनियोगी cat family सुनिये आपने cat family cat family तो जैसे cat family होती है जैसे cat family होती है cat family में कौन-कौन से जानवर आते हैं कौन-कौन से आसे cat family में हाँ correct lion आता है, tiger आता है, इसब cat family के ठीक है अच्छा अब थोड़ा सोच के देखी dog family में dog family हाँ, चीता आता है, चीता सबसे unusual member cat family का चीता भी आता है dog family में कौन-कौन से जानवर आते होंगे dog family में dog family में कौन-कौन से जानवर आते होंगे correct, jackal fox और wolf, correct हाँ, बिल्कुल fox आता है, fox आता है fox मतल लूम्डी wolf आता है, correct तो जो familiar animals है, उसमें तो jackal fox, wolf आते है उसके अलबा कई सारी नहीं, हाइना नहीं आता है हाइना dog family में नहीं आता है, ठीक है anyway, लेकिन आपको समझ में आ गया है कि family क्या होती है ठीक है अब आपको जानके ताजुब होगा, आश्चर होगा कि आपको जानके आश्चर होगा कि यह जो antilopes होते है antilopes cow family के हैं, न कि deer family के मतलब यह cow है भाई यह गव माता है, cow है यह देखने हैं आप, cow है यह, खिरन नहीं है तो आगे चलते हैं, अगर tiger cat है, तो यह भी cow है क्योंकि cow family का है anyway, तो antilope word आया कहां से, antilope word कहां से आया antilopes, ठीक है, antilopes असल में एक mythical creature था mythical creature क्या होता है, मैंने आपको example देने के लिए Indus Valley की seal बनाई हुई यहां पर, Indus Valley की seal यहां पर put की हुई, यह picture यहां पर डाला हुआ है, ताकि आपको पता चल जाए कि mythical creature होते क्या है, यह है unicorn, unicorn मतलब एक scene वाला जानवर एक mythical जानवर, क्या एक scene वाला जानवर आपने कोई देखा है, नहीं देखा, होता है कि नहीं होता, नहीं होता ना, capricorn नहीं होता नहीं होता, mythical जानवर है, अच्छा है, एक scene वाला जानवर आपने tv में देखा है, नहीं, एक scene वाला जानवर ऐसा नहीं होता है mythical creature है, मतलब kalpani creature है, तो इसी तरह से kalpani creature था Greeks के हिसाब से Enthlops, वो ऐसा kalpani creature था, मतलब खास करके जो Greek Christians थे Byzantine Empire के टाइम में जो Greek Christians थे उनका ऐसा मानना था, उनकी ऐसी मान देता थी, कि ये जानवर जो है, वो Mesopotamia पाया जाता है पहली बात, और दूसरी बात ये अपने सींगों से अपने सींगों से पेड़ काटता है ठीक है ना? ये अपने सींगों से पेड़ काटता है ऐसी इनकी मानने था थी, Enthlops एक ऐसा जानवर है, जो अपने सींगों से पेड़ काटता है और दूसरे जानवरों को खाता है परभख्षी है तो इन लोग की ये मानने ता थी Greeks की ये मानने ता थी एंथलोपस नाम का जानवर है चुकि एंटिलोप जो है एंटिलोप उनकी तरह दिखता है मतलब उस तरह के जानवर से resemble करता है, इसलिए वो नाम पड़ा, Anthelopes, Greek word है, लेकिन ये Greek word, ये Greek word सबसे पहले French में आया, French में antelope word आया, और फिर French से अंग्रेजी में 15th century में, 15th century मतलब 14 कुछ-कुछ में, ये antelope word, English में finally enter हो गया, antelope के पीछे E लग गया, antelope बन गया, ठीक है, English का antelope, ठीक है ना, दूसरा एक और दूसरी एक थियोरी है, इस word के origin की, एक और थियोरी है, एक और थियोरी ये है, कि Anthos और Ops से बनाया है, Optical, ठीक है, Optics, ये सब क्या होता है, इनका आखों से connection है, तो Flower-like Ops, मतलब, फूलों की तरह संदर आखे, जिस जानवर की है, उसको हम antelope कहेंगे, ये भी एक थियोरी है, लेकिन हाला कि Anthelope स्वाली थियोरी ज़्यादा सही है, लगता तो ऐसा ही है, तो इस तरह से antelope शब्द आया, अभी अभी आपने मोगे बताया था, कि hooves क्या होते हैं, खूर होते हैं, ठीक है न, लेकिन hoved animals भी दो तरह के उते हैं, hoved animals भी दो तरह के उते हैं, यहाँ पर आप ए घोडे को देख रहे हैं, और ए गाये के खोर हैं, कभी देखा है, ध्यान दिया है, ये चीज़ा observe करते चलिएगा क्योंकि रोज मर्णा की जिंदगी में आपके आसपास इस तरह की examples आते रहेंगे तो आपको ये सब observe करते हुए चलना है और आपके जो exams पर questions आते हैं वो theoretical तो आते ही हैं साथ ही साथ आपके observation based भी आते हैं कि आपका observation कितना तगड़ा है कितना मजबूत है आपको देखते चलना है कौन-कौन से जानवरों के cloven hooves होते है cloven मतलब बीच में इसके gap है ये cloven hooves है ठीक है ये cloven hooves नहीं है ये cloven hooves है ठीक है गाय के cloven hooves होता है घोड़े का cloven hooves नहीं होता है तो गोड़े का हूफ है घोड़े का खुर है अब मुझे बताइए इसमें से even toad कौन सा है तो मतलब क्या होता है टी-ो-ई-टो मेरे ख्याल से सबको टो का मतलब मालूम है अंग्विलेट्स मतलब जिनके toes होते है ठीक है जिनके खुर जिनके toes होते है तो इसमें कितने toes है खुर तो एक ही toes कितने इसके left side में जो picture बना हुआ है जो photograph बना हुआ है उसमें कितने toes है दो toes है ठीक है तो यह हो गया left side वाला even toad क्या हो गया क्यूंकि तो एक even number है हैंगी नहीं यह दो even number है हलो हलो आवाज आ रही है कि इवन टो है करेक्ट इवन टो मतलब दो तोज है इसके दो या तीन या च्छे दो या तार या शे इवन नंबर्स में जिसके toes होंगी उसम इवन टोट angulate कहेंगे ठीक है आरी आवाज आरी है और जिसके एक तीन पांच इस तरह से गिंती में toes रहेंगे उसको हम और टोट कहेंगे तो तो एंटिलोप्स even toad होते हैं even toad angulates होते हैं odd toad angulates जैसे आपने right side वे देखा है घोड़े के खुर है घोड़ा और टोट अगुलेट है zebra और टोट अंगुलेट है ठीक है न जीबरा भी एक तरह का घोड़ा ही होता है गधा आपने देखा होगा वो भी और टोट अंगुलेट है ठीक है तो even और और टोट अंगुलेट आपको समझ में आ गया है आगे बढ़ते हैं इस पर जारा समय खर्च करनी की ज़रूरत नहीं even toad अंगुलेट यह होता है देखिए आप पिक्चर में देखिए यहाँ पर आपको चार टोज दिख रहे हैं इसके एक दो तीन चार आगे चले अब अंगुलेट मतलब आप मेंसे अभी किसी ने पूछा था अंगुलेट का क्या मतलब होता है अगुलेट का सीधा-सीधा मतलब होता है हुवड एनिमल्स हुवड एनिमल्स ठीक है हुवड एनिमल्स वतलब जिनके खुर होते हैं आपको इस पिक्चर में यह वेल दिख रही है वेल वेल भी अंगुलेट में मानी जाती है साइंटिस आजकल के मानते हैं कि वेल भी अंगुलेट होती है यह थोड़ा आपको सुन तो ruminant क्या होता है वन आपसे पूचा था अब हम रूमिनेर्ट पे आते ह। मतलब रूमिनेर्ट के दो पेट होते हैं जैसे हमारा एक पेट है वैसा एकप हुट जैसा ही कुछ छोता है जिसको हम रूमैय कहते हैं एक specialized stomach होता है और वह पर rumination process होती है, rumination process क्या होती है जहां पर food fermentation होता है और फिर उसके बाद खाना फिर से बहार की तरफ आता है उसको फिर से जानवर चबाता है cut में convert होता है, जुगाली होता है correct जुगाली होती है और उसके बाद वो final digestion के लिए जाता है, इसको four gut fermentation भी कहते है कि आखरी में जाने से पहले secondary digestion होता है तो इस तरह का rumination होता है और जानवरों में, जिन जानवरों में rumination होता है उनको हम कहते है ruminant, जिन में ये system होता है उनको हम ruminant कहते है, तो mammals में ही होता है, birds में, reptiles में नहीं होता है परिगुट कंगारू होता है कंगारू रूमिनेट होता है बिल्गुट करी 200 स्पीशीज में क्या गाय को तो करोगे दो रूमिनेट्स में इंकलूट हाँ जिराफ है बिल्कुल है बिल्कुल है बिल्कुल है फिरन भी है मस्क डियर भी है माउस डियर भी है कंगारूस भी है क्या नहीं है पूट नहीं है के मल रूमिनेंट नहीं है आपको ताजूब होगाूफ डैनिमाल है लेकिन यह नहीं है नहीं मंकी मंखी मुनियेट नहीं होता है नहीं मंकी रूमिन replicate नहीं होती है ठीक है प्राइमेर्प्रायप्र monkeys, apes ये सब primates होते हैं, ठीक है, मनुश्य हम लोग भी primates की ही category में आते हैं, ठीक है, तो ruminant क्या होता है, आपको clear हो गया, करीब 200 प्रजाती के ruminants होते हैं, 200 प्रजाती के mammals ruminants होते हैं, जिसमें गाय की family के आगाए, hiran family के आगाए, अच्छा deer, musk deer और mouse deer ये तीनो अलग-अलग families के हैं musk deer हिरन नहीं होता है, mouse deer भी हिरन नहीं होता है जैसे कि antilope हिरन नहीं होता है, वैसे ही नहीं होता है, musk deer को हिंदी में हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एक जवाब और ने कोई? कस्तूरी है, तो musk deer, इसको हम हिरन तो इसके एक अलग ही family है, तो musk deer अलग family का होता है mouse deer भी अलग family का होता है, और बाकी हिरन जो आप देखते हैं वो अलग family के होते हैं, और antilopes कौन सी family में आते हैं? antilopes आते हैं, गाय की family में, मतलब बोविट family में, ठीक है? हाँ, भोवाइन family में, cow family में आते हैं, तो मैंने अभी आपको जैसे बताया था, अलग-अलग families के बारे में बताया था, आपी ने मुझे जवाब देते हैं, सारे जवाब सही थे आपके, कि cat family में कौन-कौन आता है, domestic cat आती है, tiger आता है, lion आता है, leopard आता है, चीता सबसे unusual member है cat family का, मतलब बात की family member, जो cat family के member से उनसे कहीं से कहीं तक mail नहीं थाता, कुछ-कुछ उस features होते हैं, जिसकी वाज़े से इसको cat family भी लिया आता है, और cat family के member को हम कहते है, felid, felid मतलब cat family का member, cat family के member को हम कहेंगे felid, ठीक है? ऐसी एक dog family है, जिसके बारे में भी आपने सही जवाब दिये थे, dog family के member को हम कहेंगे canid, तो आपने कभी-कभी literature में पढ़ा होगा canid world, c-a-n-i-d, canid, मतलब dog family का member है, तो हम cow family के member को क्या कहेंगे, वो भी, ठीक है की नहीं? अच्छा, families के बारे में आपको बता दू, थोड़ा सा topic से हटके बता दू आपको, मनुष्य कौन सी family में आता है, हम लोग कौन सी family में आते हैं, तो हम आते great ape family में, हम भी ape हैं भाई, हम भी कोई बहुत, हाँ हम ape family में आते हैं great ape family हमें आते हैं केवल ape family में आते हैं यहोती फैमिलीज है अब जैसे जानवरों की फैमिलीज होती है हलो जैसे जानवरों की फैमिलीज होती है वैसे पेड़ पौधों की भी फैमिलीज होती है पेड़ पौधों की भी फैमिलीज होती है आपको पता है पौधों की भी फैमिलीज होती है जैसे बास होता है गन्ना होता है ये पेड़ थोड़ी होते है ये घास है grass family के members है यहां तक कि हम जो गेहूं खाते है जो धान खाते है जो चावल खाते है जो मक्का खाते है यह सब के सब grass family के members है ठीक है न? तो यह families होती है taxonomic families काफी बात कर लिए इसके उपर अब इसके उपर जारा time की खर्च करना है आगे बढ़ते है तो cow family में bovid family में करीब 145 species है 145 प्रजातिया है cow family में bovids 145 किस्म के है 145 species है और मैंने about इसलिए कहा है यहां पे क्यूंकि scientist के बीच में मत भेदे कि 145 है कि 150 है कि 140 है इसको लेकर scientist में मत भेदे लेकिन on an average 145 145 प्रजातिया है cows की cow family की bovids की अब cow family में क्या क्या आता है गाय के परिवार में कौन-कौन आता है गाय के family में गाय तो आती है और cow भी आपको बता दो जो cow आप देखते हैं वो अकेली cow की species नहीं है cow की कई सारी species है सब species भी दो है और species भी कई सारी है अभी यहाँ पर वो वक्त नहीं है कभी में cow family के बारे में special class लोंगा तो आपको बताऊंगा कि cow family में कौन-कौन सी cow आती है कौन-कौन सी species है गाय की जो भारत में नहीं पाई आती है cow family में कौन-कौन आता है एक तो cow आती है दूसरी भैंस भी cow family में आती है बाईसन भी cow family में आता है बाईसन मतलब अमेरिका में आपके बाईसन पाई आते है अमेरिका के आपने अगर documentaries देखी हो movies देखी हो नेशल जोग्रोफिक वगरे आप देखते हो तो आपने इसको देखा होगा बाईसन का बाईसन को देखा होगा ठीक है ना तो हाँ प्रेरीज में पाई जाता है खरेक्ट प्रेरीज में पाई जाता है ग्रासलेंड अनिमल है देखा जातो इस सारे गायब है जो भी यह सब ग्रासलेंड अनिमल सी है ठीक है तो एक grassland चर्वाइं पाय यह था bison और उससे मिलता जुलता होता है गौर गौर bison से related तो नहीं है लेकिन दिखने में appearance में bison जैसा होता है असल में गौर मतलब cow के ही genus का होता है अब genus क्या होता है? कोई बताएगा genus क्या होता है? G-E-N-U-S genus क्या होता है? जीनस क्या होता है कोई बताएगा आप में से पर साइंटिफिक नेम पैंथ्रा टीगरेस है ठीक है टाइगर का साइंटिफिक नेम पैंथ्रा टीगरेस है और इंसान का scientific name homo sapiens है तो जो panthera है वो genus है panthera genus में अलग-अलग species आती है हाँ panthera यो lion का है correct ठीक है ना class mammal यह है हमारा class mammal है mammal से हम सब ठीक है ना class अलग चीज़ है class के नीचे आता है class के नीचे order order के नीचे family family के नीचे genus आता है सब family भी आता है वैसे बीच-बीच में ऐसे sub classes भी होती है तो genus मतलब जैसे panthera tigris हो गया तो panthera genus की जो species हो वो panthera genus में एंगे तो genus के नीचे फिर species आ गए हाँ first name same रहता correct बिल्कुल सही का आपने तो panthera जो है panthera genus है जिसके अलग-अलग species है भी panthera genus में आता है ठीक है ना गाय का जो genus है वो है BOS BOS गाय का जो genus है वो है BOS BOS और गाय का जो scientific name में पूरा वो BOS Taurus है ठीक है तो गौर भी जो है वो गाय की genus की होती है गौर मतलब दुनिया का सबसे बड़ा cattle होता है गौर मतलब एक से सवाटन भारी होता है वजन में और बाग मतलब टाइगर जो होता है टाइगर भी एक बार इस पर हमला करने के लिए सोचता है एक से सवाटन का होता है और एक fully grown adult male गौर को टाइगर नहीं मार पाता है बहुत बड़ा होता है एक से देर्टन का गौर होता है उसको टाइगर नहीं मार पाता है बहुत बड़ा और बहुत खतरनाव होता है दुनिया का सबसे बड़ा cattle होता है गौर तो गौर काउश से रिलेटेड होता है काउव की जीनस का होता है फिर cow family में और कौन आ सकता है याग आता है और आपको जानके अजीब लगेगा कि भेड और बकरी दोनों के दोनों गाय की family में आते हैं ये भी बोविट्स हैं भेड बकरियां भी बोविट्स होती हैं अज तक हम किस मुगालते में जी रहे थे आप देख लीजिए आज तक हम इन में से किसी में भी कवर नहीं होता है बचा क्या एंटी लोग वो होता है जो इन सब में किसी में भी कवर नहीं होता है हाँ डियर जैसा दिखता है ठीक है लेकिन डियर होता नहीं है क्या होता है वो गाय होती है जो हिरन जैसी दिखती है ऐसा आप सीरे शब्दों में वो क्या है वो है एंटि लोग इसका मतलब यह scientific term तो है नहीं यह generic term है ठीक है ना तो एंटि लोग के features क्या क्या होगा है एंटि लोग के features है कि पहली बात रूमिनेंट है दूसरी बात वो इवन टोड अंगिलेट है इवन टोड अंगिलेट का मेरे ख्याल से अब आपको मतलब समझ आ गया होगा clear होगा इवन टोड अंगिलेट है दूसरी बात cow family का है और एंटि लोग जनरली old world में पाया जाता है old world क्या है कोई बताएगा old world क्या होता है old world means what old world क्या है old world what do we mean by old world old world any guess कोई अंदाजा हाँ इंडिया है बिल्कुल है लेकिन उसकी जनरल डेफिनेशन में बताएगे देखे मैं आपको बताता हूँ old world वह है old world वह है अफरीका नहीं अफरीका को नहीं लेते हैं old world में लेते हैं अमेरिकाज में अमेरिकाज को और ओशनिया या को ओशनिया मतला आस्रील न्यूजी लैंड वगरे जो है हाँ मतलब कि जो 500 साल पहले जो जगह discover नहीं हुई थी उसको हम new world कहते हैं और उससे पहले जो जगे भी हम जानते थे उसको हम new world कहते हैं जिसमेहां अफ्रेका पूरा इंत्रूडडेट है तो old world मतलब America's और Oceanian Antilope अमेरिकास में और Oceanian में नहीं पाये जाते हैं ठीक है न Antilope कहां पाये जाते हैं सुल्ड वर्ल में पाया जाते हैं पुल मिला के हमारे सब्सक्राइ jump जो है वह च्रिक क्र में कोई सांटी्फिक टर्म नहीं है ऐ sauce इसे संधार jogo है कि चुड मिलाके गायक फैमिली का वो मैंबर जो हिरन जैसा दिखता हो उसको हम antilope कहेंगे ठीक है आगे बढ़े antilope की दुनिया में कितनी species है antilope की दुनिया में antilope की दुनिया में करीब 90 species है कितनी है 90 90 species है और ये 90 species 30 genera में है अब genera क्या होता है genera क्या होता है कोई बताएगा genera genera क्या होता है एक simple answer मुझे चीज़, सिर्फ एक answer genera क्या होता है what do you mean by genera genera क्या होता है guess any guess what do you mean by genera genus genus का ही plural genera होता है नहीं, नहीं genus का ही plural genera होता है ठीक है तो genus का plural genera है तो मतलब 30 अलग अलग genus में 90 species antelopes की पाई जाती है उसमें से करीब करीब 60 कम से कम 60 जो वो threatened है threatened क्या होता है IUCN की द्रिश्टी में threatened हम किसको कहेंगे कौन सी species को हम threatened कहेंगे threatened क्या होता है IUCN के हिसाब से threatened क्या होता है लगती के गाहर पर लेकिन उसको मुझे specific term चाहिए बिल्कु specific term चाहिए नहीं तो आगे की बातें आपको समझ भी नहीं आएंगी देखिए मैं आपको simple classification बताता हूँ IUCN जो nomenclature देता है IUCN जो red data book बनाता है जो red list त्यार करता है IUCN हलो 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 IUCN जो red list त्यार करता है उसमें हर species का survey करता है उसके बारे में study करता है और उस study के बाद एक conclusion निकालता है IUCN कि ये species कितने खत्रे में है कितने पानी में है कितने खत्रे में है इसको खत्म होने का कितने डर है कितना संपेट है जो सबसे ज़्याद सेफ होंगी उसको हम least concern कहेंगे LC ठीक है उससे ज्यादा उसको हम रखते हैं category में near threatened NT ठीक है फिर उसके बाद उससे भी नीचे है जिनकी स्थिती नाजुक होती है उसको हम कहेंगे vulnerable उससे भी ज़्यादा नाजुक स्थिती होती वो होती है endangered मतलब संकट ग्रस्त और उससे भी खराब हालत मतलब ऐसी हालत की नेकट भविश्य में जिनका समाप्त होनाता है उसको हम कहते critically endangered मतलब CR तो ये तीन केटेगरीज जो है vulnerable endangered और critically endangered तीनों केटेगरीज जो है वो threatened कहलाती है और उससे नीचे अगर चला गया तो वो होता है extinct in wild मतलब जो प्रजातियां जंगल से खत्म हो गई है मतलब अपने wild state में खत्म हो गई है उनको हम कहेंगे extinct in wild ठीक है न जैसे की extinct in wild अपने हाँ भारत में तो नहीं है लेकिन यॉरप में और अफरिका में कुछ ऐसी species हैं जो extinct in wild हैं जो wild में wild state में समाप्त हो गई है अब सिर्फ captivity में बची है चिडिया घरों में breeding programs बची हुए तो यह हम इस तरह से classify करते है threatened को threatened मतलब critically endangered endangered या vulnerable वो होता है threatened दूसरी बत antilopes कहां पाई जाते हैं antilopes घांस के मैतान में पाई जाते हैं और जाडियों में पाई जाते हैं grasslands और strublend में पाई जाते हैं अच्छा मैं यह सब इतना time इसलिए ले रहा हूँ ताकि आप imagine कर पाई इन चीजों को आप visualize करकर के इसको देखिए नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा आप इनको visualize करते चलिए ठीक है ना अब देखिए antilopes क्या होते हैं यह क्या है यह सब के सब gazelles है यह सारे के सारे gazelles है ठीक है गजल एंटिलोप है बिल्कुल एंटिलोप है मुझे पताईए भारत में कौन सा गजल पाया जाता है भारत में कौन सा गजल पाया जाता भी भारत में कौन सा गजल पाया जाता है हलो न ब्लैक बग गजल है न नील गाय गजल है चिंकारा, very good और चिंकारा ये है जिसको मैं South Asian Antelope यहां लिखा हुआ है South Asian Gazelle लिखा हुआ है South Asian Gazelle असल में चिंकारा ही है हम यहां पर लोकल भाषा में इसको चिंकारा कहते है ठीक है लोकल भाषा में हम इसको चिंकारा कहते है South Asian Gazelle यह है South Asian Gazelle है इसको हम चिंकारा कहते हैं लोकल भाषा में कहां कहां पाए जाता है भारती ओप महादूइप में Indian Subcontinent में पाए जाता है इसके लबाब और भी गजल की species है जैसे गॉटर्ट गजल हो गया जो की Central Asia में पाए जाता है Mountain Gazelle है यह Middle East में पाए जाता है Spix Gazelle है यह Africa में पाए जाता है Rim Gazelle Africa में पाए जाता है Spring Park Africa में पाए जाता है Dorcas Gazelle Middle East में पाए जाता है Covers Gazelle Africa में पाए जाता है तो आप देख रहे होंगे कि Africa में ज़ादा Antelopes की species है अफरिका में density ज़ादा है अफरिका में diversity ज़ादा है एन्टिलोपस की फिर उससे कम है Middle East में फिर उससे भी कम एन्टिलोपस की diversity है भारत में भारत में सबसे कम diversity एन्टिलोपस की तो बहुत आश्यरी दिनी है अगर गाय यहाँ की यहां की indigenous न हो तो बहुत आच्चरी की बात नहीं ठीक है? Anti-lopes में आगे बड़े तो Black Buck भारत में पाये जाता है बिल्कुल विशुत भारती जानवार है Antilope है, Correct Antilope है डामा गजल अफरिका में पाये जाता है जिवोल्स्की's गजल ये चैना में पाये जाता है endangered है, बहुत छोटी सी इसकी range है मतलब Central Asia में पाए जाता है Somerings Gazelle Africa में पाए जाता है आप लोग अगर documentaries देखते होंगे आपने Serengeti की documentary देखी कि नहीं Serengeti मसाई मारा देखते होंगे आप नहीं देखते हैं TV भी देखते होंगे और राइट साइड में सबसे लेट साइड में नीचे वाला ये ये है Tomson's Gazelle 这里ja Tomson's Gazelle है सारे Gazelles में सबसे ज़ाधा यही पाए जाता है बाकि किसी की भी इतनी population नहीं जितनी की Tomson's Gazelle की है Thompson's Gazelle या Thompson's Gazelle जो है वो यह है ठीक है तो ये Thompson's Gazelle पर यह सेरेंगेटी में पाए जाता है सेरेंगेटी मसाई मारा मतलब इस्ट इफ्रिका में पाए जाता है टॉम्सें स् गजल। पिर यह बड़ा ही अजीब सा एंठी लोप है यह साइगा साइगा पाए जाता है सेंट्रल एश्या में होे agree ÇaThe उजबेकस्तान, तुर्किनिस्तान, ताजिस्तान, किर्गिसिस्तान और साथ इसाथ सिंक्यांग शायना का जो जिंजियांग प्रोविंस है या सिंक्यांग प्रोविंस है जो कि चाइनीज तुर्किस्तान कहलाता है उसको भी हम Central Asia मिले तो Central Asia में काफी बड़ा एरिया आता है वहाँ पर यह पाया जाता है साईगा Central Asia का है Central Asia में वो यह वाला गजल भी था Central Asia में एक और गजल था Red Fronted Gazelle भी था Red Fronted Gazelle अफरिका में Red Fronted Gazelle अफरिका में है वहाँ पर Goitled Gazelle था यह Goitled Gazelle जो है Goitled Gazelle Central Asia का है ठीक है फिर ग्रांट्स गजेल भी इस्ट आफ्रिका में पाई आता अब मुझे बताईए सबसे ज्यादा गजेल सबसे ज्यादा एंटिलोप्स कौन से कॉंटिनेंट में है कौन से कॉंटिनेंट में है एंटिलोप्स की सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी कौन से कॉंटिनेंट में आपको पता चल रही है, अफ्रिका में, ठीक है, फिर उसके बाद Central Asia या Middle East में, और फिर भारत में, करेक्ट, अब ये आते हैं grazing antilopes, इसके बारे में बताना इसलिए ज़रूरी कि इसके उपर एक बार question आ गया था, UPSC के prelims में question आ गया था, कि Oryx भारत में पाए जाता है, कि इस तरह का कोई question था, ठीक है न, तो Oryx भारत में नहीं पाए जाता है, Oryx कहां पाए जाता है, मैं आपको बताता हूँ, ये Oryx जैसे दिखने वाला जानवर इसको कहते edX, 300 से भी कम बचे हैं, और ये सहारा desert में पाए जाता है, ये सारे के सारे, या तो desert में पाए जाते हैं, या semi-desert में पाए जाते हैं, correct, सारा desert में पाए जाता है, सारा desert अफरिका में, पता है आपको, सारा desert अफरिका में, भई, अब ये तो पता होना चाहिए यार, इतना तो, तो सहारा डेजर्ट में ये पाया जाता है एडेक्स ठीक है एडेक्स है फिर ये है स्क्रिविटर औरिक्स स्क्रिविटर औरिक्स जो है वो सहारा डेजर्ट में पाया जाता है ये भी ये वाला औरिक्स सहारा डेजर्ट में पाया जाता है ये है East African Oryx सॉरी ये है Arabian Oryx Arabian Peninsular में पाए जाता है Arabian Oryx ठीक है फिर दक्षिनी अफ्रिका में ये पाए जाता है इसको कहते है जैंप्स बक ठीक है ये least concern है ये vulnerable है आपको जानके ताजूब होगा कि ये extinct and wild हो चुका था मतलब ये जंगल में अपने wild state में समापत हो चुका था लेकिन Arab में इतनी अच्छे breeding प्रोग्राम्स चल रहे थे Arabian में और Europe में और North America में जो Zoological Garden से वहाँ पे इतना अच्छा captive breeding हुआ इसका कि इसको successfully wild में reintroduce किया गया और आज ये vulnerable है ये अब extinct in wild नहीं रहा अब ये vulnerable की category में आ गया है Arabian oryx इसके उपर specifically question बन गया था ठीके तो Arabian oryx भारत में नहीं पाया जाता ये Middle East में पाया जाता है Arabian Peninsula में पाया जाता है extinct in wild हो चुका था और चुकि ये successfully wild में return हो गया इसको अब vulnerable की category में रखा है अब ये extinct in wild की category में नहीं रहा हाला कि ये scimmitor horned oryx जो है या scimmitor oryx जो है वो अभी भी extinct in wild की category में है ये wild state में खात्म हो चुका है scimmitor oryx ये least concern है और ये critically endangered edicts आगे चले oryx की एक और प्रजातिय वो है East African oryx East Africa की बंजर इलाकों में पाया जाता है East African oryx Serengeti तक में पाया जाता है East African oryx है ये near threatened है near threatened की category में IOC नहीं इसको रखा हुआ है फिर ये एक सुन्दर सा antilope है ये है sable antilope S-A-B-L-E sable ये भी South Central Africa में पाया जाता है इसको भी least concern की category में रखा हुआ है फिर ये grazing antilopes कहलाते है जो मैं आपको बता रहूँ ग्रेजिंग antilopes कहलाते है ये है blue bug नीले रंका है नहीं इसके उपर नीले रंका reflection आ रहा है इसलिए नीले रंका दिख रहा है असल में नीले रंका थानी ये extinct हो चुका है sun 800 के आसपास ये extinct हो गया आपको पता होगा South Africa में जो settlers आयते boars और अंग्रेज जो South Africa में आतर settle हुए उन्होंने इसका इतने बड़े पैमाने पर शिकार किया कि मात्र 50 साल के अंदर मतलब इसकी discovery के 50 साल के अंदर ही ये विलूप्त हो गया Blue Buck ठीक है ये South Africa में पाए जाता हुए तो केवल Cape Region में पाए जाता था आपको South Africa में बारे में पता होगा तो Cape Town जो है वो Cape Region में आता है बतलब South Africa का भी South जो है वहाँ पर ये पाए जाता था और अब ये विलूप्त हो गया है ये extinct हो गया है blue buck फिर roan antilope ये भी अफ्रिका की घास के मैदान में पाई आता है अफ्रिका में आप ध्यान दें तो सहारा desert के south में एक grassland की belt है एक semi desert की belt है बहुत लंबी belt है उसको कहते है साहिल क्या कहते है उसको? उसको क्या कहते है? उसको हम कहते है साहिल साहिल मतलब वो एक जो पट्टी है grasslands की जो सहारा desert के just south में है बिल्कुल south में है just south में उसको हम साहिल कहते हैं उसके south में अफ्रिका के grasslands शुरू होते हैं सवाना कहते हैं अफ्रिका के सवाना शुरू होते हैं grasslands से अफ्रिका के जो कि West Africa से शुरू होकर East Africa होते हुए South Africa तक Southern Africa तक फैले हुए है ठीक है अफरिका की grasslands सबसे बड़े grasslands है ठीक है तो ये सारे के सारे antilopes अफरिका की grasslands में पाये जाते हैं या desert में पाये जाते हैं अब Qatar Airways का ये logo है जिसमें आपको Arabian Oryx बनाऊगों देखेगा Qatar Airways का logo है उनकी culture के लिए Arabian की culture के लिए कितना important है आप देख लीजिए अब antilopes कितने तरह के होते हैं कौन-कौन से होते हैं उसमें ये और आपको बता दू wildy beast सारे antilopes में सबसे जादा यही है सबसे common है, सबसे भद्धा बदसूरत भी यही है यह wildy beast आपने डॉक्यमेंटरीज वगेरे देखियोंगी मसाई मारा सेरेंगेटी की बीच में जो migration होता है देखा आपने, देखा ही होगा तो वो इनी का होता है 10 लाख wildy beast 10 लाख wildy beast जो होते हैं वो मसाई मारा से सेरेंगेटी टू एंट फ्रो माइगरेट करते हैं 10 लाख wildy beast यह सारे antilose में सबसे ज्यादा न्यूम्रस है wildy beast least concern जाहर जिवाते हैं और wildy beast की भी दो species है, दो प्रजातिय है wildy beast की यह है blue wildy beast इसको blue क्यों कहते हैं पता नहीं लेकिन यह blue wildy beast कहलाता है फिर एक होता hearty beast heart का मतलब होता है hiran hiran जैसा दिखने वाला जानवर इसको hearty beast कहते हैं, अब आप देखें इसका नाम भी हiran के नाम पे ही पड़ा हुआ है तो hiran से कितनी similarities है antilope की आप देख सकते है hearty beast भी अफ्रिका में पाया जाता है korygum, topy, sesebee यह भी अफ्रिका में पाया जाता है यह एक ऐसा creature है कि जिसके classification को लेके ही जहगडा है experts में, scientists में इसके classification को लेके ही अभी विवाद चल रहा है कि इसको कौन सी species माना जाए कौन सी species माना जाए यह एक ही species है यह कई सारी सब species का cluster है इसको लेकर अभी विवाद चल रहा है लेकिन फिलहाल इसको हम korygum कहेंगे korygum, topy, sesebee यह इसकी प्रजातियम होती है इस तरह का दिखता है इस्ट अफ्रिका में यह भी पाया जाता है यह है दुनिया का सबसे ज्यादा संकट ग्रस्त एंटि लोग hunter, sate beast इसको कहते है यह कहलाता है हिरोला वहां की local भाषा में इसको हिरोला कहते है जैसे भारत में हम गजल को चिंकारा कहते है न वैसकि वहां की local भाषा में के खारा है जानवरों की क्या देखभाल करेंगे जानवरों की क्या रक्षा करेंगे तो सोमालिया की हालत आप जानते हैं, सिविल वार छिड़ा रहता है एनार की फैली रहती है वहाँ पे तो वहाँ पे जानवरों की रक्षा क्या होगी वहाँ पे इसका natural habitat था जो कि तबाह हो गया है अब सिर्फ कीनिया की एक ही जगह पर पाया जाता और दुनिया में 500 से भी कम हिरूला बचे हुए हैं 500 से भी कम हिरूला बचे हुए हैं यह केवल वाइल महीं पाया जाता और 500 से भी कम बचे हुए हिरूला प्रिटिकली एंडें बहुत तेज भागने वाले बंकी धर्ती पर सबसे तेज भागने वाले जो अंति भाग सकती है तो इयृस्ति को ध्यान में रखते हुए इंपलार कार को इस तरह का नाम दिया गया तो ये भी एक अंति पाला, जो कि अफ्रिका में पाया जाता है ये भी अफ्रिका का एंटिलोब है कोब और ये भी कोब है ये वाइट इयर्ड कोब है इसके कान सफेद रंके इसलिए इसका नाम वाइट इयर्ड कोब पड़ा है ये है कोब कोब एंटिलोब ठीक है ये कॉब वाइटेट कॉब जो ए वो कॉब की एक sub-species है अलग species नहीं है कॉब की एक sub-species है ये अलग species नहीं है कॉब की sub-species है वाइटेट कॉब और मैं यहाँ पर इतना stress करके इसको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको honoring हो सकता है कि कहीं ब्लैक बक तो नहीं है मुझे बताइए Black Buck में और स्में क्या उंतर है आपको Black Buck में और White Eight Cove में कोई अंतर दिख रहा है दिख रहा कोई अंतर अंतर है बिलकुल है ध्यान से देखिये तब को समझ में आएगा साइज एक बात और और क्या अंतर है और क्या डिफ्रेंस है एनी गैस हॉर बिल्कुत सही पहला जो क्लिनिकल अब्जर्वेशन है वो यही है अलग अलग नहीं ठीक है बॉडी कलर कुछ हट तक अलग है वैसे देखने में एकडम से नहीं समझ भाएगा छोटे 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 एंटी लोप जो होते हैं बहुत छोटे छोटे एंटी लोप से होते हैं इसका नाम है रॉयल एंटी लोप यह वेस्ट अफ्रिका के Rainforest में पाये जाता है, वर्षावनों में पाये जाता है Royal Antilope, यह दुनिया का सबसे छोटा antilope है, सबसे छोटी गाय है यह, Royal Antilope, ठीक है? यह भी छोटी-छोटी antilope ही, यह कहला थे, डिक-डिक यह अफरिका की ग्रासलेंड से पाए जाते हैं अफरिका की जाडियों में पाए जाते हैं डिक डिक बहुत छोटे एंटिलोप से और इसकी चार प्रजातियों होती डिक डिक की ठीक है छोटे छोटे एंटिलोप कितने छोटे वाद देख सकते हैं यह थोड़ा अन्यूजबल एंटिलोप इसलिए यह है डु करकी ठीक है यह भी छोटा सा एक antilope है और छोटा होता है यह थोड़ा unusual antilope है यह killer यह unusual क्यूं है क्योंकि हमने अब तक जितने antilope देखे वह यह घ्रास के मैदान के जंगलों के हैं क्लिप springer जो है वह वह चक्टानों में रहता है यह rocky outcrops आप देख रहें तो जिस तरह की फीचर उसको हम कहते हैं तो तो इस तरह की Tours में ये Cliff Springer पाये जाता है, इस तरह की Copy में Cliff Springer पाये जाता है East Africa के, ये थोड़ा Unusual इसलिए क्योंगि Grassland की जगे ये पत्री ले अलाकों में पाये जाता है, बड़े Antilox कोंसे होते हैं, ये है Eland, अफरिका में पाये जाता है ये भी, अफरिका की घास के पालते हैं, ठैस को पालते हैं, अफरिका में इलेंड को पालते हैं, तो उनकी इलेंड माता होगी, जैसे हमारी गव माता होगी, वैसे उनकी इलेंड माता होगी है, होना तो ही चाहिए न, काईदे से, तो जैसे हम गाये को पालते हैं, वैसे इलेंड को अफरिका में पालते जाइंट इलेंड, यह दुनिया का सबसे बड़ा एंटिलोप होता है, वेस्टर्न जाइंट इलेंड, बतलब जाइंट इलेंड सबसे बड़ी स्पीशीज है, एंटिलोप की वो तो एक बात हो गई, लेकिन उसमें से भी स्पेसिफिकली बात करूँ, तो वेस्टर्न और Senegal में ही पाये जाता है Senegal, अफरिका का Western कोने में है बिलकुल सवाना Senegal के जो गास के मैदान है बहाँ पर यह पाये जाता है Western Giant Island के वही तक Ishaan अब अजीर किस्प के अटिलोप्स कैसे हैं जैसे यह आप देख रहे होंगे क्रैनक आप देख रहे हैं जरिनक आप देख रहे हैं, ये जरिनक East Africa में पाये जाता है, इसको जिराफ गजल भी कहते हैं, क्योंकि जिराफ गजल क्योंकि इसकी गर्दन नम्दी आप देख रहे होंगे, यहां तक तो मामला ठीक था, लेकिन ये फिमेल देखिए, इसकी गर्दन देखिए आप, कितना ख कुछ और खास बाते हैं, पहली बात हो, माइग्रेशन, ये विल्डी बीस का माइग्रेशन, आप डिस्करदी चैनल, नेशल जागर्फिक वगरे में देखते हैं, बहुत कॉमन है, मसाई मारा और सरेंगेटी की बीच में माइग्रेट होते हैं, ठीक है न, पहले ये माइग माइग्रेशन माउंट केनिया और माउंट किलमन जारो की बीच में हुआ करता था, ठीक है, लेकिन माउंट केनिया और माउंट किलमन जारो की बीच में नायरोबी शहर डेवलप हो गया, नायरोबी कहां पे है, बताइए मुझे, नायरोबी कहां पे है, हाँ, लाइन्स और क्रोकडाइल इसका शिकार करते हैं क्रोकडाइल जब ए नदी पार करता है Kenya की capital है Nairobi correct Nairobi Mount Kenya की पास बस गया इसलिए इनका migration route अलव हो गया अब ये Mount Kenya से Kilman जारो Migrate दिए करते माशाहिमारा से Serengeti Migrate करते है Kenya की capital है Nairobi वो develop हो गई इसकी वये से इनका root change हो गया अब आप देखिए इनसानों की गती वीडियों से nature पर किस तरह का असर पढ़ता है आप समझ रहोंगे जानवर कितने sensitive होते हैं मैं खुद का अपना experience बताता हूँ कि मैं जब जंगल में गया था मैंने नील गाय देखी नील गाय मेरी presence से ही भाग गई मेरे presence से ही भाग गई पानी पीने आई थी मेरे presence से ही भाग गई मतलब इतना शाय होता है जंगली जानवर तो ये कितने sensitive जानवर हो सकते हैं आप समझ सकते हैं इसलिए अपना root change कर लिया इंसान के activities का ecology पर क्या आसर होता है आप इसमें देख के समझ सकते हैं ये बहुत बड़ा migration है 10 लाख wildy beast मसाई मारा से सरेंगेटी migrate करते हैं तो आप देखी किस तरह का नजारा होता है और हमने अभी इस migration की बात की जिसके बारे में जगे जगे गली गली चाचा होता है लेकिन ऐसे कुछ और migration से जिनके बारे में हमें पता ही नहीं है South Sudan आप जानते हो कि Sudan से South Sudan 2011 में अलग हुआ था South Sudan Sudan से 2011 में 2011 में अलग हुआ था Civil War चल रहा था उमीद ये लगा ही जा रही थी कि Civil War अब खत्म होगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं Civil War अभी भी चल रहा है सूडान में और South Sudan में ये जो सीन है ये South Sudan का सीन है तो ये टियांग है जो migrate कर रहे है ये antilope देख रहे हैं आप आपको याद होगा मैंने टोपी antilope के बारे में आपको बताया था टोपी टोपी antilope जो आपको मैंने बताया था उसी की सबस्पीशीज है ये टियांग तो ये हज़ारों की तादात में टियांग migrate कर रहे हैं आप देख रहे हैं इसमें ये South Sudan का सीने जहां पे इतने साल Civil War चलता रहा पिछले 50 साल से Civil War चलता रहा तब भी यहां पर wild life सुरक्षित है ये South Sudan का एक और migration कहां migrate करते हैं उनके migrate करनी की जगे जो है वो है Boma National Park Boma National Park जो है वो एरिया में मनिपूर से भी बड़ा है इतना बड़ा नेशल पार्क है मनिपूर से भी बड़ा नेशल पार्क है अफरिका में आप देखिए अफरिका में ऐसे बहुत सारे नेशल पार्क के मनिपूर से बड़े, हमारे भारत के कई सारे स्टेट से बड़े नेशल पार्क से महा पर, पंजाब से बड़ी गेम रिजर्वस है, नेशल पार्क से महा पर, ऐसा ही एक migration होता है, गजल्स का, मौंगला गजल होता है, वो साउथ सूडान में माइगरेट करता है, तो 2011 में, 2011 में जब aerial survey किया जा रहा था, हवाईजास से survey किया जा रहा था, तब यह migration पाया गया, और लोगों को आश्यर हुआ, experts को आश्यर हुआ, गयार, इतना civil war हुआ, इतनी तबाई हुई उसके बाद भी, हजारों की तादाद में, ट्यांग माइगरेट कर रहे हैं, हजारों की तादाद में, लाहों की तादाद में, वाइट येर्ट कोब माइगरेट कर रहे हैं, और लाहों की तादाद में, मोंगला गजल माइगरेट कर रहे हैं, तो scientist को और experts को बड़ा आश्चरी हुआ ये हुआ कैसे ये कुदरत का करिश्मा ये कुदरत की खुबसूरती इतने साथ तक हमारी नजरों से छुपी कैसे रही ठीक है न तो ये एक और natural wonder है जो की भारत में नहीं है अब कोई बताएगा भारत में migration क्यों नहीं होता है ये इतने बहतरीन migration हमने देखे हैं ऐसे भारत में क्यों नहीं होता है क्योंकि भारत में population जाता है जगे जगे शहर बसे हुए इसलिए हमारे migration नहीं होता इस तरह का ठीक है न लेकिन इस बात की क्या guarantee है कि भारत में इस तरह के migration नहीं होते होंगे भारत में इस तरह के migration नहीं होते होंगे इस बात की क्या guarantee है गारेंटी है लेकिन एक और important special point है जिसके बारे में आपका ध्यान आकर सिट करूँगा वो ये है कि भारत में grasslands खत्म हो गए है आप एक minute के लिए एक minute के लिए आखे बंद करके सोचिए कि wasteland क्या होती है बेकार जमीन हम किसको कहेंगे जंगल को तो हम बेकार जमीन कहनी सकते उपजाओ जमीन को हम बेकार जमीन कहनी सकते तो हम बेकार जमीन wasteland हम किसको कहेंगे हमारे दिमाग में सबसे पहले wasteland के दाम से अगर कुछ उभरता है तो वो है grassland नहीं, हमारे दिमाग के wasteland का मतलब सबसे पहले आता ही grassland है और हम तो ठीक है, सरकार के दिमाग के सबसे पहले grassland ही आता है सरकार के दिमाग में कोई खाली पड़ी हुई जमीन मतलब grassland है इसलिए grassland का अपना ecosystem होता है तो wasteland के नाम पे सारे grassland से सफाया होता जा रहा है, बड़ी तेज़ी सफाया होता जा रहा है और इस तरह से grassland ecosystem जो है वो बहुत ही endangered है बुरी तरह से संकट गरस्त है इसलिए grassland species भी बुरी तरह से संकट गरस्त हो गई है आज की तारीक में आप मुझे एक हेक्टेर नी एक एकड़ी ऐसा grassland बता दीजिए जहाँ पर आपको बिजली के तार न मिले जहाँ पर आपको खेद खलियान न मिले जहाँ पर आपको गाई डोर चरते हुए न मिले, ऐसा मुझे एक एकड़ का plot बता दीजिए, जहाँ पर आपने ये सब Neal guy और Chausinga Neal guy, Bosselafass, Trigocambaliset, scientific name है, यह एशिया का सबसे बड़ा antelope, भारत का ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा antelope कौन सा है, Neal guy है, Chausinga, अभि किसी ने four-horned antelope की बात की थी, यह है वो four-horned antelope, इसके four-horned antelope, वूप मेने आपको बताए था सबसे शोटा एंटी लोप कौन सा है बता है यहाँ जवाब दें पिगमी तो केटेगरी होती है पिगमी तो शब्ध है असल में पिगमी मतलब छोटा इलेंट सबसे बड़ा है मैं सबसे छोटा पूछ रहा हूँ smallest antilog कौँसा है इतनी जली बूल गया आप लोग फोटो भी देखाया था मैंने याद कीजिए royal antilog correct ठीक है न लेकिन भारत में सबसे छोटा antilog कौँसा है चौसिंगा चौसिंगा भी बंजर इलाखों में पाया आता है कठील जाड़ीों में पाया आता है चिंकार आप सभी जानते हैं Tibetan gazelle पाया आता है भारत में बहुत कम है बहुत rare है Tibetan gazelle अच्छा जैसे भारत में हम घजल को चिंकारा कहते हैं तिब्बती भाषा में वहां के गजल को कहते हैं Goa, जी ओओए Goa, भारत में बहुत rare है, भारत में जो एलाके तिंबबत से लगे हुए जैसे कि लटाख और सिख्किम, वहां पर गवा पाये जाता है, टिबेटन गजल इसको कहते हैं, वो वहां पाये जाता है, ब्रो कैपरा, पिक्टी कॉड़ा, कॉड़ेटास का साइंटिफिक नेम है, चिंकारा का साइंटिफिक नेम है, गजेला, बैनेटी, या बनेट्स गजेल, अब ये बड़ा इंट्रेसिंग एंटिलोप है, इसके, इससे जो उन प्राप्त होती है, इसके बालों से, जो उन प्राप्त होती है, उसको कहते हैं शाहतूश शाहतूश की शॉल बनते होगी अगर आप कश्मीर गए हों कभी कश्मीर के आपने शॉल्स खरी दियों तो आपने शाहतूश का जिकरक सुनाऊगा जरूर तो शाहतूश शॉल जो होती है वो इससे निकलती है ये कहलाता है Tibetan Antilope Pentholops Hogs Tani इसका scientific name है ये चीरू कहलाता है Tibetan भाषा में इसको चीरू कहते है ये Tibetan Antilope है और ये इसका खाल खाल नी सॉरी इसके जो वूल है इसकी उन है जिससे शॉल बनती है उसके लिए जाना जाता है जिसको शाहतूश कहते है तो ये एक Antilope भी भारत में पाये जाता है फिर भारत का सबसे प्रसिद्ध Antilope Black Buck Antilope Sarvikepra इसका scientific name है Black Buck का और दो सबस्पीशिस है Black Buck की Antilope Sarvikepra Sarvikepra जिसको कि South Eastern Black Buck कहते है जो कि मध्य भारत में मतलब मध्य प्रदेश के क्षेत्र में और करनाटक में पाये जाता है मतलब मध्य प्रदेश और दखन में पाये जाता है और दूसरा है North Western Black Buck मतलब Antilope Sarvikepra राजपुताने ठीक है ये North Western भारत में पाये जाता है मतलब पंजाब, हरयाना, रायस्तान, गुजरात वहाँ पर ये पाये जाता है सबसे पहले तो आँखों के चारो तरफ के सफेद पैच का है जो South Eastern Black Buck होता है उसके आँखों के चारो तरफ इतना बड़ा सफेद पैच नहीं होता है दूसरी बाद उसके पेट के नीचे इतना बड़ा सफेद पैच नहीं होता है ये सफेद पैच छोटा होता है पैज देख रहा है, पेट के नीचे सफेद पैज देख रहा है, आपको वी चारत तुरफ सफेद पैज देख रहा है, तो यह basic differences है, जो clinical observations आपको समझ में आ सकता है, कि दो subspecies के बीच में difference क्या है, खीक है ना? ब्लैक बक के बारे में कुछ खास बाते आपको बता दूँ, भभारत में दसीयों लाग black bucks थे, सौ साल पहले, मिलियन किसको कहते हैं दस लाख आप एक कागस पे बिंदिया मांगी देख लिजिए कितना होता है तो दस लाख दसीयों लाख ब्लैक बक्स भारत में थे लेकिन ब्लैक बक का जो नैशनल प्रेडिटर है चीता वो खतम हो गया ब्लैक बक दस लाख से भी जादा थे भारत में बनकी चालिस लाख ब्लैक बक्स थे भारत में ऐसा माना जाता है और यह ब्लैक बक पाए जाते हैं थे पंजाब हर्याना, राजस्तान, मद्धिप्रदेश और गुजरात के घांस के मैदाना भी ग्रासलेंट्स में यह आप जो देखने हैं वेलावदार का सीन है वेलावदार कौन से स्टेट में कोई बताएगा वेलावदार कौन से स्टेट में है वेलावदार ब्लैक बग नेशनल पार्क जिसको ब्लैक बग नेशनल पार्क भी कहते हैं वो कौन से स्टेट में कौन से राज में कुई बता है नहीं गलत करनाटक में नहीं है कि एनी गैस कि एंपियों में नहीं है वो भी गलत जवाब मद्रदेश में नहीं है को भेलावदार कौन से तेट पहुइं हो ए안 को केरन भी घलत जवाब दिजिए हर बड़ा três में जवाब दीजिए हर पहले ये सोच है कि Black Buck कहां कहां मिल सकता है भारत में थोड़ा भारत का नक्षा और भारत की जो जोगरफ ही है उसको ध्यान में रखे जवाब दिए कि Black Buck कहां कहां मिल सकता है नहीं चूरू रायस्तान में नहीं है वहाँ पे ताज चपर है हाँ वहाँ पे Black Buck पाया जाता है ये बास सही है लेकिन Black Buck National Park की पूछ रहा हूँ मैं National Park और Wild Life Century में अन्तर ये आप सभी चालते हैं मैं Black Buck National Park के बारे में पूछ रहा हूँ जिसको कि हम वेलावदार भी कहते हैं Black Buck National Park के वेलावदार कहां पे है कहां हो सकता है गुजरात सही जवाब आया ultimately गुजरात में है विलावदार नेशल पार विलावदार नेशल पार को ब्लैकबग नेशल पार भी कहते हैं रानी बेन्दूर जो आप बतारे करना टकका वो ब्लैकबग सेंक्चूरी है ठीक है ब्लैकबग के लिए वो भी जानी आती है 12,000 वहाँ भी ब्लैकबग है और विलावदार में करीब 5000-6,000 ब्लैकबग है ठीक है तो ब्लैकबग से पाया जाता है ब्लैकबग नेशल पार को और सेंक्चूरी के बारे मैंने बता दिया एक जमाने में मतलब आज से 100 साल पहले सौराष्ट पेनिंजूला जो है गुजरात का गुजरात की यह ठुटी है वहाँ पर ही 80,000 ब्लैक बक्स थे मतलब कितनी बड़ी तादाव में थे आप सूच लिजिए 80,000 ब्लैक बक्स गुजरात के केवल सौराष्ट में और जामनगर डिस्टिक्ट में 30,000 ब्लैक बक्स विलावदार में आज जहां 5,000 है पहले 8,000 ब्लैक बक्स हुआ करते थे हलागि धीरे से 8,000 हो जाएंगे वहाँ में भी क्योंकि गुजरात में गटके 3,000 रहे गए 1982 आते हैं 1982 आते हैं सौराष्ट पैनेंजुला में केवल 3,000 ब्लैक बग्स बच गए तो आप सोचिए किस बड़े पैमाने पर इनका शिकार हुआ होगा तो पूरे भारत में ब्लैक बग्स की पॉपलिशन 1970 के रशे को 20,000 ती जो की घटकर 50,000 रहे गी 50,000 रहे गी 1980 आते हैं विलावदार निशल पारक गुजरात में हैं और रानी बिन्बूर करनाटक में हैं ये दो इंपोर्टेट ब्लैक बग्स रेफुजेस हैं ठीक है आगे बढ़ें तो भारत में जो तमाम एंटिलोस पाई जाते हैं उनका आयूसिन स्टेटस क्या है नील गाय तो पैस्ट है किसानों को परेशान करती है खेतों पर रेड़ मारती है गिंती बहुत जादा है इसकी इसकी तो कलिंग के ओर्डरस मिले हुए कलिंग क्या होता है कलिंग मतलब C-U-L-I-N-G कलिंग का मतलब होता है लीगल तोर पर जानворों को एकटा घीड में जिनका जानवरों को गोली मार देना खतम कर देना उसको कहते है कलिंग मतलब माली जी हिरंद का एक जुंड है उसको कल करना हो C-U-L-L कल करना हो तो उसके पूरे जुंड को जिससे को शूर करते हैं, मतलब मास में जिसको हम मैसेकर कहते हैं, उसको नहीं, शिकार करना नहीं, उसको एक तरह से हम कतलियाम कह सकते हैं, लीगल कतलियाम कह सकते हैं, जानवरों का, उसको हम कह सकते कलिंग, अभी फिलाल बिहार में नील गाय की कलिंग पर को और्डर मिले है नीलगाए की कलिंग को एलाउzent किया हुआ है बिहार में, चानती है आप लोग, तो अलग अलग जो अंटीलोज भारत में पाय जाते एक कितने प्रकार के है, छे प्रजातियों के अंटीलोज भारत में, उनका आईयूसी स्टेटम सक्या है, नीलगाय छेट कंसन है, जाहिर से अगर आप तमाम एंटिलोप की रेंज देखे तो आप यह पाएंगे कि भारत की ईस्ट में एंटिलोप पाएं ही नहीं जाते हैं मतलब भारत एंटिलोप की इस्टर जिमिट है जो मैंने बना हुए है नक्षे में जो कलर बना हुआ है, मैरून कलर एंटिलोप इन इलागों में पाएंज जाते हैं अब मैंने आपको बताया था कि एंटिलोब सिर्फ ओल्ड वर्ल्ड में पाया जाते हैं लेकिन न्यू वर्ल्ड में भी कुछ ऐसे जानवर हैं जो देखकर एंटिलोब जैसे लगे जैसे कि यह प्रॉंग हॉन हो गया प्रॉंग मतलब टेडा मेडा और हॉन मतलब सिंग प्रॉंग हॉन मतलब इसका टेडा मेडा सिंग है इसलिए इसको प्रॉंग हॉन कहते हैं यह नौर्थ अमेरिका में पाया जाता है इसको भी एंटिलोब कहते थे पहले जब तक साइंटिफिक क्लासिफिकेशन नहीं हुआ तब तक इसको भी एंटिलोग मानते थे, मज़ा तो देखिया आप, नौर्थ अमेरिका में है, न्यू वर्ल्ड में है, इसलिए इसको हम एंटिलोग नहीं मानेंगे, उसका कारण कुछ और है, वो scientific कारण है, अपैरेंटली एंटिलोग नहीं है, प्रांग होन दिखने हो भले एंटिलोग जैसे दिखता हो, लेकिन यह एंटिलोग नहीं है, इसको हम कहेंगे, फॉल्स एंटिलोग, ठीक है, यह है केमोईस, केमोईस योरोप के पहाड़ों में पहाड़ों में, यह पाए जाता है, केमोईस, केमोईस योरोप के पहाड़ों के लिए एंटेमिक है, यह जैसा है अब आप देखे गोट जो है भेड बख्रियों जिससे दिखने वाले जानवर जो है वो पहाडों पे ही पाए जाते हैं क्यूंकि भेड और बख्री भेड और बख्री बेसिकली पहाडों का ही जानवर है भाई पहाडों से ही इंसान पकड़ के लाया और जमीन पर उस योरोप के पाड़ों में पाए जाता, ये एंटी लोप नहीं है, ये बकरी और एंटी लोप की बीच का transition कह सकते हैं, देखने में हेरन जैसे नहीं हम इसको एंटी लोप नहीं कहेंगे, इसको हम गोट लाइक एंटी लोप कहेंगे, ठीक है? अब मुझे बताईए ये सब जो मैं लिस्ट बना के रखे हूँ एंटी लोब है या नहीं है हलो, मुझे बताईए एंटी लोब है की नहीं है इसमें डियर कौन कौन से है इसमें डियर कौन कौन से इसमें डियर कौन कौन से इसमें डियर नहीं होता है डियर होता है सामबर डियर है करेक्ट 12 सिंगर डियर है वो भी करेक्ट कौन डियर नहीं है अच्छा आपने से किसी ने अभी पश्मीना का था हाँ, सही का था आपने, पश्मीना गोट होती है, पश्मीना गोट होती है, करेक, पश्मीना गोट से जो वूल, उन प्राप्त होती है, उससे शौल बनती है, पश्मीना शौल, कश्मीर की, पश्मीना गोट होती है, आपका एंटिलोप क्यों नहीं है क्योंकि वो हिरन जैसा नहीं दिखता भले वो cow family का हो वोविड हो भले वो ruminate हो भले वो angulate हो लेकिन वो हिरन जैसा नहीं दिखता इसलिए गौर गौर एंटिलोप नहीं है नीलगीरी ताहर क्या है किसीने सुनाए नीलगीरी ताहर हाँ नीलगीरी तहर गोट है, इसलिए ये deer जैसा नहीं रिखता है और इसलिए ये antilog नीलगी तहर भी नहीं है, तो इसमें से antilog कोई भी नहीं है, antilog कोई भी नहीं है, 12 सिंगा हिरन है, सांबर हिरन है, क्योंकि इनकी antlers होते हैं, आपने देखा होगा, इसलिए वो अलग family को बिलॉग करत हैं, क्योंकि appearance की हिसाब से आप बोलते हैं, ठीक है, appearance की दृष्टी साब बोलते हैं, तो आपके जवाब सही है, सबके जवाब सही है, मेरे ख्याद से antilog की concept आप सबको clear हो गए होगे, ठीक है, तो ये थी हमारे special class, फिर से मैं एक बार repeat कर देता हूँ, कि पश्मीना goat है, पश्मीना goat है, ठीक है, पश्मीना goat है, रख, ओके, तो ये class हमारे finish होती है, बहुत बहुत धन्यवाद, अगला session जो मैं लूँगा, आज शाम को 5 बजे मैं एक session लेने जा रहूँ, वो मैं lions के बारे में लेने जा रहूँ, मैं आपको CEO के बारे में बताने जा रहूँ, कौन-कौन सी 6 species हैं, भी एक तो बताओ, एशिया का सबसे बड़ा इंटी लोग कौन सा है भाई, नील गाय, मैंने एक गंटे गला फाड़ के आपको समझाया, चिंकारा, ब्लैक बग, गोवा, चीरू, वेरी गुड, ये तो बड़े सही जवाब है, जांगेर साब क्या कर र बिलकुल, 6 कहा हो गए, तो 5 ही हुए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, हां हो गए 6 चलिए, तो ये 6 एंटी लोग भारत में पाई जाते हैं, एशिया का सबसे बड़ा एंटी लोग है, नील का है, इस बात को याद रखियेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो हमारा ये एंटी लोग वाला ले ले रहा हूं, डीक हों के बारे में लेक्चर ले रहा हूं, कि Lion कहां-कहां पर पाये जाता है, और दुनिया भर में जो Lion's पाये जाते हैं, उनका भारत से का connection है, भारत से क्या संबंदि हैं, उन लाइन सा, वो भी हम उसमें देखेंगे, और उसको भी Maps के थुरू समझेंगे और वो काफी interesting रहेगा हाँ, वो काफी interesting इसलिए रहेगा क्योंकि वो history आपको आम तोर पर देखने को नहीं मिलेगी और उसके maps भी मैंने खुद ही बनाये हुए है तो उस interesting session को आप जरूर return करें Lions के session को आप जरूर return करें ये मेरी आपसे request है तो Lions पर मैं session लेने जा रहा हूँ शाम को 5 बजे तो 2 घंटे बाद मिलते हैं धन्यवाद, thank you very much